गुड इवनिंग स्टुडेंट्स आज की टॉपिक एंब्रियो जैने जैसे कि हमने कल वाली टॉपिक में पढ़ा था एंडोस्पर्म फॉर्मेशन एंडोस्पर्म नूट्रीशन प्रोवाइट कराता है तो जाइगोट अब एंब्रियो में कनवाइट होगा तीन तरह का लोबियल, नूउक्लियर, एंड सैलॉलर टाइप तो आज की टॉपिक हम करेंगे एंब्रियो जैने जैसा कि आपको दिख रहा है बोर्ड पे डाइगरम पहले से बना है बच्चे डाइगरम बनाने में टाइम वेस्ट होता है इससे अच्छा डाइगरम बना बनाया है आप के सामने आप इसका पहले स्क्रीन शॉट लोगे एक बार इसका एक स्क्रीन शॉट ले लो ताकि आप आराम से इसको बना सको ले लिया अब एक-एक टर्म डाइग्राम बिलकुल क्लियर है एक-एक करके डाइग्राम बनाना है और इसके बारे में लिखना भी है ठीक है डाइग्राम का स्क्रीनशॉट इसलिए कहाता ताकि आप डाइग्राम आराम से बना सके जो फिलाल यह हम करने वाले है डाइग्राम बनाना है आपको दिखाई दे रहा है जाते हैं जब एंडोस्पर्म कंप्लीट फॉर्म कर जाता है और endosperm की complete formation के बाद development of gigot starts कहते हैं मतलब यह जो line है यहाँ पर के वल one word लिखना है development of gigot start यह gigot है जिसके अंदर nucleus present है, cells present है यह अब division start करेगा मतलब अब इसमें division start होगी यह divide करेगा, बच्चे तो देखो, it divides transversely मतलब start, development of gigot start divide, एक से दो बनेगा अब two cell stage आगए, two cell में बड़े वाले पार्ट को हम suspensor कहते हैं और छोटे वाले पार्ट को embryonal cell या embryo cell कह सकते हैं suspensor is also known as बच्चे, इसको हम कहते हैं basal cell and embryonal cell is known as terminal cell क्या कहेंगे? is known as terminal cell और also known as इसको और क्या बुलाएंगे हम? इसको हम बुलाते हैं apical cell note करेंगे two parts में ये divide किया unequal division होती है, transverse division होता है अब लिखेंगे division of jivote division of jivote into कौन से दो पार्ट में? तो two parts suspensor cell and embryonal cell in suspensor cell and embryonal cell first division, जो division होई है वो कैसी होई है तो first division is transverse next point लिखेंगे आप first division is transverse पहले division transverse होती है अब transverse division में अभी हमने देखा कि एक उपर वाला part basal कहलाया और नीचे वाला part terminal कहलाया ये basal और terminal cell में कौन-कौन से पार्ट है एक बार मैं पहले आपको पूरा description दे देती हूँ उसके बाद हम लिखते हैं क्योंकि generally मैं आप इसको erase करूँगी देखो normally एक से दो divide किया ठीक है transverse ये division करता है transversely ये कटा और दो पार्ट में divide कर गया अब इसके बाद फिर से divisions चलती है फिर से divisions चलती है तो कहते हैं suspensor cell में भी division चलती है तो ये एक का दो बन जाता है और terminal में भी division चलती है तो ये भी एक का दो बन जाता है तो दो और दो कितने हो गए चार ये देखो चार cell में दिख रहा है अब दो और दो अगर मैं चार की बात कर रही हूँ तो इस stage को हम कहते हैं quadrant stage T-shape embryo form करता है और इसे quadrant कहते हैं अब इस quadrant में फिर से division चलती है फिर से division चलने का मतलब है 6 से 10 cell में ये divide करता है उपर वाले cells देखो ये cells divide करेंगे तो अब अगला जो division होगा ये चार से किसमे convert हो जाएगा आठ में जब आठ में convert होगा तो इसे हम octant बुलाते हैं चार था इसे quadrant बोला जब ये divide कर गया और divide करके 8 में convert कर गया तो इसे हम कहते हैं octant octant जब arrange करेगा arrangement कैसे करता है दो lines में arrange करता है इन 2 tires क्योंकि ये रहा octant अब ये further divide करेगा तो सीडिसी बात है दो line में arrange किया 8 और 8 16 cells बन गया इसको हम कहते हैं globular embryo this shape is named as globular embryo इसके बाद ये shape change करता है तो इसे कहते हैं heart shape embryo जब heart shape embryo बन जाएगा तो ये proper embryonic stage मतलब embryo complete form करना start करता है तो ये जो last दिखा रखा है it is a typical dicot embryo ये एक typical dicot embryo है आपने अभी जो समझा है वो simple lines थी बचे एक cell divide gigot किया तो दो cell में बना फिर ये division किया तो 4 बने 4 को हमने quadrant कहा फिर ये 8 में divide कर गया that is known as octane जब ये 8 में divide किया तो उपर की तरफ देखो suspensor cells के जो number increase कर रहे हैं इसका एक part swell sub कर जाता है जब इसमें swelling होती है that swelling is named as house-torial cell इसे house-torial cell कहते हैं rest all is known as suspensor कहलाता है बच्चे suspensor का जो last cell होता है इसे हम hypofysis कहते हैं जो embryonal cell के towards लाई करता है इसे hypofysis बुलाते हैं और hypofysal cell कहते हैं और जो part chaliza के towards होता है उसे epibacal cell कहते हैं जब यह division start करता है तो देखे नीचे वाले जब division start करता है मतलब terminal जब division start करता है तो उसके outermost layer को हम कहते हैं जो बाहर वाला part है उसे dermatogen बुलाया जाता है जो अंदर वाला part है वो दो part में divide होता है one is known as pro cambium and second is known as ground meristam अंदर वाले दोनों part का नाम एक का नाम है pro cambium और एक का नाम है ground meristam अब इसके बाद यह divisions करते हैं और globular shape में globular shape is converted into heart shape embryo और heart shape से proper एक embryonic development दिखाई देती है start करें अब आप write down करोगे क्योंकि मैं diagram erase अगर डिसने diagram नहीं ले रखाओ फिर से बच्चे एक बाद आप screenshot ले सकते हैं क्योंकि diagram आपको complete बनाना पड़ेगा ठीक है अब मैं इसको लिखना start करती हूँ मैं ये वाला step अब erase करूँगी अब लिखेंगे हम लिखे हमने लिखा था development of gigot start division of gigot into two cells दो cells में बना एक suspensor cell और दूसरा बना embryonic cell फिर हमने लिखा है first division is transverse इसकी पहली division transverse होती है अब transverse के बाद next step लिखे two unequal cell formed unequal cell formed दो unequal cell form करते है this cell formed towards micropyle known as basal cell जो micropyle के towards form करती है उसे हम कहते है basal cell and do cell formed towards chalisa known as जो chalisa की तरफ बनते हैं उसे हम क्या कहते हैं embryonal cell कहते हैं अब इसे आप note करिए हो गया आप इसमें next लिखते हैं देखो मैं इस डाइगरम इरेस करने जा रहे हूं बच्चे इसको हम दुबारा बना लेंगे अब हम यहां तक आ चुके हैं अब इस अगले वाले की बारी लिखे बेसल सेल अब मतलब बेसल की बात कर रहे हूं तो उपर वाले की बेसल सेल डिवाइड ट्रांसवर्सली एंड चर्मिनल सेल डिवाइड डिवाइड वर्टिकली एक ट्रांसवर्स डिवीजन करेगा और एक वर्टिकल डिवीजन करेगा अब इसमें होगा तूसल अब अब बेसल यज करेगा अब ट्रांसवर्स डिवीज-वयर्स डिवाइड तूसली और T-shape embryo अभी हमने देख लिया यहां तक कि ये भी divide करता है तो उपर दो बना लेता है फिर ये नीचे दो cells बना लेते हैं दो और दो directly 4 cells हो जाते हैं जब ये 4 cells बन जाते हैं मतलब एक से 2 divide करता है फिर अगला 2 divide करता है तो 4 cell stage आ गए 4 cell को हमने कहा quadring या फिर इसी को T-shape embryo भी कहते हैं फर्दर ये T-shape किसमें convert हो जाएगा octant में further division and formed octant ये फिर से divide करेगा और octant बना लेगा मतलब 4 से ये divide करके अब 8 cell में जाएंगे अभी मैंने कहा था suspensor cell उपर वाला पार्ट है अब ये swells up करेगा और उपर वाले पार्ट को हम क्या कहेंगे how storial cell मतलब जो आपने इधर diagram बनाया था अब हम उस diagram की labeling करना start करेंगे चलिए करते हैं इस octane के बाद आप next point लिखेंगे the tip of suspensor cell swells and formed how storial cell ये swelling करता जाएगा और इसे हम बुलाते हैं how storial cell इसके बाद by term transverse division ये जो 6 to 10 अब इसमें simple ये octane जो बना रखा था octane 8 cell वापिस divide कर जाता ये further division करते हैं तो 6 to 10 cells आपके suspensor suspensor cells are 6 to 10 cells clear आ गया जाइगोड था division किया दो में फिर दो वाले ने further 4 में divide कर गया 4 वाला further 8 cell नीचे की तरफ से 8 cell में ये division कर जाता है और इसी को अब हमने जो बच्चे जो ये डाइगराम आपने बना रखा था ये simple वाला डाइगराम आपको याद दिला रही हूँ ये थे 6 से 10 तक वाले ठीक है फिर हमने ये part ऐसे बना दिया था और इसमें फिर further divisions इसमें cells बन गया थे ये cells थी और बीच का part था हम इसे कहते हैं suspensor ठीक है इसे कहते हैं house to real cell जब नीचे वाला डिवाइड करेगा तो नीचे वाले divisions में outermost layer form करेंगी अब हमें नीचे वाले part को भी complete करना है तो चलिए उसे लिखते हैं जब हमें लिखते हैं देखो कितने अच्छी लाइन दिखी है हमने the part of suspensor cell lie towards embryonal cell जो suspensor का part embryonal की तरफ दिखता है मतलब यहां कहीं ये जो part दिखाई देगा embryonal की तरफ that is known as इसे हम क्या बुलाते हैं hypo physis बुलाते हैं बच्चे इसे hypo physis कहते हैं और इसी hypo physis से root tip और root cap की formation होती है मतलब यही बाद में radical में convert कर जाएगा clear आ गया मतलब अब hypo physis cell बी complete formed कर गए अब इसके बाद this octane cell divide periclinal division octane cell divide periclinal एक होता है anti-clinal और एक होता है periclinal periclinal division मतलब perifericate words breakdown करना divide and formed sixteen cell embryo known as globular embryo जो sixteen cell embryo two lines में eight और eight दो line में यह form कर जाता है that is known as globular embryo अब इसमें next आते हैं अगला मैंने अंदर वाले जो part लिखे थे वही लिखेंगे outer dermatogen inner dosals बनते हैं one is known as pro cambium one is known as pro cambium and second is known as ground marrow stem अगले वाले को हम ground marrow stem कहते हैं simple से आपने line लिखें कुछ भी नया मैंने नहीं लिखा है जो मैं बनाया हूँ mainly जो हमने बनाया है वही हमने अभी लिखा है clear है अब इसमें last time आ गया मतलब इसके बाद जो shape बनी हुई थी अब उस पे हम बात करते हैं note कर लिया सबने अब हम इसको erase करेंगे this globular embryo बेटा आपने अभी इस diagram के बाद हमने ऐसे बनाया था then cells are there और ये ऐसे बन गया था shape मतलब next point globular embryo convert किसमे हो जाएगा heart shape embryo में मतलब globular embryo के बाद जो form करेगा वो heart shape embryo is form and heart shape embryo के बाद simple terms ये cells बने थे ये cells थे last cell is named as hypophysis और radical बोलते हैं ये उपर का suspensor वाला पार्ट चला जाता है इनकी अगर हम बात करते हैं तो ये cotylidans आ जाते हैं मतलब directly मैं अब last line लिख सकती हूँ a typical dicot embryo is formed ये है वो typical dicot embryo मतलब ये आपको याद रहना चाहिए कि typical dicot embryo कैसा होता है अब मैं लिखूँगी next line आपकी आएगी it consists of an embryonal axis and two cotylidans a typical dicot embryo जो है वो एक embryonal axis consist करता है और दो cotylidans consist करता है next point the part of embryonal axis embryonal axis above the cotylidans known as epicotyle जो part उपर की तरफ रहेगा उसे epicotyle कहेंगे it terminates in stem tip ये stem tip में terminate कर जाता है so known as क्या बुलाएंगे it is known as plimure जो बाद में further shoot tip बन जाता है और दूसरा part the part below the embryonal axis known as उसे हम क्या बुलाते है hypocotyle उसे हम बुलाते है hypocotyle जो part embryonal axis के बिलो होता है उसे हम बुलाते है hypocotyle जो उपर होता है उसे बुलाते है हम epocotyle epocotyle terminate in stem tip तो अपने आप बताओ कि यह hypoocotyle किसमे terminate करेगा let's answer तो hypoocotyle is terminate sin directly मैं hypocotyle is terminate sin हम कह सकते ही terminate sin root tip और root tip से फिर further is named as क्या बुलाओगे आप इसे radical it is named as radical इसे हम radical कहेंगे मतलब यह जो diagram बना हुआ है वो है यह part मतलब directly अगर question paper में आता है draw a typical diagram of dicot embryo that is the dicot embryo and it is the description complete अगर आपको पूछता है development of embryo embryo की complete development क्या होती है तो embryo की complete development के लिए बच्चे हम embryo geni पढ़ेंगे और embryo geni अब embryo geni मैं आपको इक बार फिर से revise कराती हूँ ध्यान से समझना क्योंकि written work हमारा आप complete हो चुका है clear है अब केवल हमें cells के बारे में समझना है कि जो हमने बनाया है या जो हमने अभी लिखा वो हमें समझ में आया या नहीं आया एक बार back revision लेते हैं हमारी topic है embryo geni that is embryo genesis formation of embryo from gigot is known as embryo genesis embryo geni कहते हैं embryo geni दो जगा पे एक monocot और dicot दोनों में चलती है हम फिलाल यहां पर development of embryo in dicots पड़ रहे हैं mainly कहते हैं सबसे पहले dicot में capsula में सबसे पहले इसको देखा गया था और जो discovery की थी वो hans ten ने की थी h-a-n-s-t-e-i-n hans ten ने किया था discover सबसे पहले capsula में इसके बाद था क्या जब endo mainly कहते हैं endosperm nutrition provide कराता है जब endosperm primary endosperm nucleus से complete convert कर जाता है तब यह अब gigot को initiate करता है कि it convert into embryo अब यह embryo में convert करें क्योंकि यह इसको nutrition provide कराएगा clear अब हमारी बारी first के आती है पहला gigot simple gigot कहा है या फिर ospore कहीए यह start करेगा अब अपने आपको divide करना first division transverse चलती है दो cell बनते है उपर वाला basal और नीचे वाला terminal first line transverse division के बाद फिर से divisions चलती है बच्चे लेकिन अभी हमने कहा था जब divisions चलेंगी तो जो उपर वाली cell है वो transversely divide करेगी जो नीचे वाली cell है वो vertically divide करेगी तो सीडी सी बात है अगला जो division चलेगा वो कुछ ऐसा दिखा और ये shape दिखाई दे रही है T-shaped 4 cell जब form करते हैं तो T-shape बन जाता है और इस T-shape के लिए हम कहते हैं quadrant stage यहां तक clear है अब ये quadrant further division करेगा further divide मतलब 4 से किस में बन जाएगा 6 to 10 cells बनती है जब suspensor की उपर वाला part swells up कर जाता है that is known as house torial cell तब तक नीचे वाला भी octant divide कर चुका है जो बाहर की layer बनती है that is known as dermatogens जो अंदर की इसके अंदर cells बनती है उसे ground meristem और pro cambium कहते हैं इसके बाद जो ये suspensor cell थी बच्चे suspensor का जो last होती है that is known as hypophysis और यही hypophysis cell क्या बनाती है हम कहते है root tip और root cap form कराती है clear आ गया यहां तक clear है that shape is known as globular shape embryo कहते हैं फिर ये octant फिर से divide करता है 16th set globular is converted into heart shape embryo heart shape में फिर से further divisions चलती है और ये proper अब cotlidon की shape लेगा और एक embryonal axis complete form करती है उपर और नीचे दो cotlidons निकल के आते हैं तो हम यही कहते है a typical embryo is form it consists of an embryonal axis and two cotlidons दो cotlidons फिर्म करते हैं जो उपर वाला होगा उसे epicotyle और epicotyle किसमे terminate कर जाएगा तो primule में और नीचे वाला part होता है hypocotyle जो further किसमे convert कर जाता है radical में ऐसे ही monocot में आता है monocot में single cotlidon present and single cotlidon is named है उसे क्या बुलाते हैं हम कहते हैं scutulum बोलते हैं और उसकी embryonal axis का उपर वाला part that is coliopetile and colioresa कहलाता है एक part evap की तरफ stem की तरफ चला जाता है और एक part root की तरफ आता है जो की हम further seed में पढ़ेंगे clear है मतलब यह जो आपने पढ़ा यह आपको बिल्कुल clear है development of embryo and dicot completely form कर गया दो cotlidons हमने बना दिये दो cotlidon में उपर वाला epicotile और नीचे वाला hypocotile clear है किसी को कोई doubt हो बूच सकते हुआ आज के लिए इतना ही बाकि नेक्स क्लास में करते है